हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लाइफ गोल एजुगेशन चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोगों को मदल लाल धिंग्रा जी के बारे में बताने वाली हूँ कि मदल लाल धिंग्रा जी कौन थे और उन्होंने करजन वायरी को क्यों मारा था मदल लाल धिंग्रा जी एक महान क्रांतिकारी थे वे अपने देश को अंग्रेजों की गुलामी से आजाद करवाना चाहते थे धिंग्रा जी लंडन गए अपनी स्टडी को पूरा करने के लिए वहाँ पर वे इंडिया हाउस में रुके इंडिया हाउस एक ऐसी जगे थी जहां पर भारतियों को रहने और खाने के लिए मुफ्त में सुविधाय उपलगत कराई जाती थी वही पर धिंग्रा जी ने प्लैन बनाया कि कर्जनवाईली की हत्या करनी है कर्जनवाईली एक ब्रिटिश ओफिशिल था वो हेड था सीक्रेट पुलिस का और जो भारतिये क्रांतिकारी होते थे उनकी इंफोर्मेशन को उनकी जानकारी को खूफिया तरीके से इकठा करने का काम करता था धिंग्रा जी जानते थे कि कर्जनवाईली जीवित रहा तो कभी भी देश को आजादी नहीं मिल पाएगी उन्होंने निश्चे करी लिया था कि कर्जनवाईली की हत्या करनी है एक शाम का समय था धिंग्रा जी और बहुत से भारतिये और इंग्लिश मैन एक फंक्शन में गए हुए थे वहाँ पर जब उस फंक्शन की समापती हो रही थी तब कर्जनवाईली अपनी वाइफ के साथ वहाँ से जाने लगा तभी धिंग्रा जी ने फाइरिंग कर दी और उसी जगया पर कर्जनवाईली की हत्या हो गई वो मर गया तो यहीं पर मैं आप लोगों को एक इंट्रेस्टिंग बात और बताना चाहूंगे कर्जनवाईली जो था वो धिंग्रा जी के फादर का खास मित्र था अब आप इसी से अंताजा लगा सकते हैं कि धिंग्रा जी कितने महान क्रांतिकारी थे कि इन सब के बावजूद भी उन्होंने अपने देश के बारे में सोचा देश की आजादी के बारे में सोचा और कर्जनवाईली को मार दिया जब कर्जनवाईली की हत्या हो गई तब तुरंत पुलीस ने आकर धिंग्रा जी को अरेस्ट कर लिया और उन्हें कोट में पेश किया गया जब कोट में उन्हें पेश किया गया तो उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई तभी धिंगडा जी ने कहा कि Thank you, my Lord कि आपने मुझे ये सजा दी है आज मुझे खुद पर बहुत गर्व महशूस हो रहा है कि मैं अपनी भारत माता के लिए अपने देश के लिए अपने प्रानों की बलिदानी दे रहा हूँ इसी के बाद 17 अगस्त 1909 को लंदन में उन्हें फासी पर चड़ाया गया देखिए यूं तो हम कहें कि करजनवाईली को मारना कोई बड़ी बात नहीं थी लेकिन धिंगडा जी ने अंग्रेजों के मांध में जाकर अंग्रेजों के घर में जाकर एक अंग्रेज को करजनवाईली को मारा वैं चाहते थे कि अंग्रेजों के मन में भारतियों के लिए खौफ पैदा हो और अंग्रेज देश को छोड़ दें अगर वीडियो पसंद आया हूँ तो लाइक करें जै हिंद